स्टालिन के बेटे उदे निदी स्टालिन के सनातन धर्म पर दिये गए विवादित बयान पर हिंदु धर्म गुरूओं का गुस्ता थमने का नाम नहीं ले रहा है गुरुवार को किन्न अखाडे की प्रदेश अध्यक्ष महामंदलेश्वर स्वामी कौशल अनंदगिरी टीना मा ने उदे निदी स्टालिन के सनातन धर्म के बयान की निंदा करते हुए सिविल लाइन सुभाष चौराहें पर स्टालिन की तस्वीरों को फूंका उत्तर प्रदेश किन्न वैलफेर बोर्ड की वरिष्ट सदस्य कौशल अनंदगिरी ने गुरुवार को स्टालिन के बयान के खिलाफ किन्नरों को साथ लेकर सुभाष चौराहें पर नारे बाजी कर प्रदर्शन किया हाथों में पोस्ट लेकर उद्यनिदी स्टालिन से सनातन धर्म पर दिये गए बयान को लेकर उनके खिलाफ कड़ी कारवाई की मांग की है उन्होंने मांग किया है कि सनातन धर्म को लेकर ऐसे बयान देने वाले लोगों की जीप काट लेनी चाहिए गौर्टलब है कि उदेनिधी स्टालिन ने कहा था कि सनातन धर्म मलेरिया है डेंगू की तरह इसे खत्म कर देना चाहिए वहीं इसके जवाब में टीना माने कहा कि मलेरिया जब उदेनिधी स्टालिन को डस लेगा तो वो बच नहीं पाएंगे उन्होंने कहा कि ऐसा बयान सनातन धर्म और देश के लिए सही नहीं है उन्होंने स्टालिन को अग्यानी बताते हुए कहा कि वो सनातन धर्म का मतलब नहीं जानते हैं इसी बज़े से इस तरह की बयान बाजी कर रहे हैं उन्होंने कहा कि सनातन धर्म विशाल सोच के साथ सब को लेकर आगे बढ़ने वाला धर्म है हम लोग ने जलाया हम लोगट कड़ी सब्द में इस वर्थे महारा धर्म ऑल्ला के परहार किये हैँ जो सनातन धर्म को कटाज किये वही आज खतम होने के तागार में हैं तो हम यही कहना चाहती हूँ कि जो उद्रेय सिंग को कड़ी से कड़ी सजा हो और मैं तो चाहती हूँ कि ऐसे बोलने से पहले उनको सव बार सोच लेना चाहिए और ऐसे बोलने वाले के जीव काट लेना चाहिए और मैं यही कहना चाहती हूँ कि लोग चूप नहीं बाइटेंगे, ऐसे ही जबाब देंगे। आराइब ही जबाब देंगे, पत्राइब ही जब से पितना उसे ही जबाब ही जबाब देंगे जबाबे जब देंगे।